Friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग भी अच्छे होंगे। और आज के वीडियो में हमने दीपावली के लिए देखिए मैंने कुछ ना होम डेकोर आइडिया आपके साथ शेयर किए हैं, जिनको मैंने बिल्कुल बेकार की चीज़ों से बना के रेडी किया है। और इस तरीके के जो देखिए होम डेकोर के जो आइटम होते हैं मार्केट में बहुत ही महंगे मिलते हैं, तो बहुत ही कम खर्चे पे बिल्कुल फ्री पे आप इनको देखिए घर पर बना के रेडी कर सकते हैं और बेकार पड़ी चीजों से ये बन के रेडी हो जाते हैं। तो छोटे-छोटे से कुछ आइडिया है जो मैंने आपके साथ शेयर किए हैं, तो कोई ना कोई आइडिया तो देखिए आपके जरूर काम आएगा। और कौन सा वाला आइडिया आपको सबसे ज्यादा अच्छा लगा है तो आप प्लीज कमेंट बॉक्स में ना कमेंट करके आप जरूर बताइएगा कि आपको कौन सा आइडिया अच्छा लगा है। और यदि आप इस टॉपिक पे और वीडियोस देखना चाहते हैं तो प्लीज आप ना ज्यादा से ज्यादा कमेंट करिएगा, मैं आपके लिए और भी वीडियोस इस टॉपिक पे बना के लेके आऊंगी। सभी लोगों को दीपावली की ढेरों शुभकामनाएं। दीपावली हम सभी लोगों के लिए बहुत सारी खुशियां लेकर आए, यही मैं भगवान जी से प्रार्थना करती हूँ। तो अभी हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ आप ना वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करिएगा। और चैनल पे जो लोग भी पहली बार आए हैं तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिए।
मेरे पास ना सिलाई करने के बाद कुछ नेट के कपड़े ऐसे बचे हुए थे और ये जो नेट के कपड़े हैं बहुत दिनों से पड़े हुए हैं जब मैं कान्हा जी की ड्रेस वगैरह बनाती थी। और जब से फ्रेंड्स मैंने यूट्यूब ज्वाइन किया है ना, तो मैं देखिए इनका मैंने कुछ यूज ही नहीं किया है, क्योंकि मैं पुराने कपड़ों का यूज करके ही आपके साथ वीडियो को शेयर करती हूँ। तो चलिए आज मैं इनका ना बहुत ही प्यारा सा आइडिया आपके साथ शेयर करने वाली हूँ जो दिवाली में आपके बहुत काम आएगा। तो यहाँ पे देखिए हमने नेट के कपड़े को फोल्ड करके इस तरीके से रख लिया है लंबाई पे, और फिर यहाँ पे देखिए एक इंच का गैप देते हुए हमको ऐसे निशान लगा लेना है। आपके पास कोई नेट का कपड़ा है, नेट की साड़ी है तो उससे आप ये वाला आइडिया ट्राई कर सकते हैं। और ऊन से आपने पॉम पॉम तो बहुत बनाई होगी, पर आज हम नेट के कपड़े से पॉम पॉम बना के रेडी करेंगे। और ये जो पॉम पॉम होती है ना, आप इनको जब वॉश करेंगे तो वॉश करने के बाद भी ये खिली खिली रहती है, सुकड़ती नहीं है। तो छोटा साइज पे पॉम पॉम, बड़े साइज पे पॉम पॉम आप बना सकते हैं। और ये जो पॉम पॉम होती हैं देखने में बहुत ही सुंदर लगती है, एकदम ना ऊन के जैसे ही बन के रेडी होती है और बहुत ही जल्दी जल्दी बन के रेडी हो जाती है। जब ऊन का पॉम पॉम हम बनाते हैं ना तो उनको बनाने में बहुत टाइम हमारा देखिए लगता है, पर ये जो पॉम पॉम आप देखिए नेट के कपड़े से बनाएंगे तो बहुत ही जल्दी झटपट आपकी बन के रेडी हो जाएंगी। अब यहाँ पे देखिए एक लंबी पट्टी हम लेंगे और तीन उंगली पे ऐसे लपेट के हमको रेडी करना है। और जहाँ पर ये पट्टी ख़त्म होती है ना वहीं पे हम दूसरी पट्टी इसको लगा के देखिए रेडी कर लेंगे ऐसे लपेट के। और आप देखिए जितनी पट्टी इस पे लपेटेंगे उतना घना ये आपका बन के रेडी होगा। और यदि बड़े साइज पे आप बनाना चाह चाहते हैं ना तो आप देखिए फोर उंगलियों पे आप इसको लपेट के रेडी कर लीजिएगा।
तो यहाँ पे देखिए अब बीचों बीच पे हम धागा लेंगे फोर फोल्ड करते हुए और फिर धागे से ऐसे गठान बांध लेंगे अच्छे टाइट से, दो तीन बार अच्छे से गठान बांधेंगे। तो ये देखिए मैंने ऐसे गठान बांध के रेडी कर लिया है इसको अच्छे से, या फिर आपके पास देखिए मैचिंग का ऊन है तो आप ऊन से भी ये गठान बांध के रेडी कर सकते हैं। अब धागे को कट कर देंगे और कैंची से देखिए एक तरफ साइड पे ऐसा हमको कट लगाना है और ये दूसरी तरफ भी यहाँ पे भी हम कट लगा के जो देखिए कलियाँ हैं उनको हम खोल लेंगे। अब ऐसे अच्छे से देखिए इसको ना हम हाथों से गोल गोल घुमा के अच्छे से देखिए प्रेस करेंगे और फिर एक बार और हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो ये देखिए कितना प्यारा सा हमारा यहाँ पे फ्लावर बन के रेडी हो गया है और बहुत ही जल्दी ये बन के रेडी हो जाता है और बिल्कुल देखिए ऊन के पॉम पॉम के जैसे बन के ये रेडी हुआ है, मुलायम सा। अब एक मैं आपको और बना के दिखा देती हूँ। तो ये देखिए कितनी जल्दी जल्दी बन के रेडी हो जाता है। अब ये दूसरी वाली जो पट्टी थी उसको भी हम ऐसे लपेटेंगे और यहाँ पे देखिए बीचों बीच पे धागा से इसको बांध के हम को रेडी कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए फोर फोल्ड करके मैं धागा लूँगी, जिससे कि ये जो धागा है ना टूटेगा नहीं, लंबे टाइम तक चलेगा। अब बीच पे अच्छे से टाइट हमको पकड़ के गठान लगानी है और ये जो गठान है इसको हम बांध लेंगे इस तरीके से और फिर ये जो धागा है इसको हम कट कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने देखिए नेट के कपड़े से दो पोम पोम आपको बना के दिखाई है। आपको अब देखिए बहुत सारे अलग-अलग कलर पे आपके पास जो भी कपड़े बचे हैं या फिर देखिए मार्केट पे भी ना ये जो कपड़े होते हैं बहुत ही सस्ते आपको मिल जाते हैं। या फिर आपके पास देखिए कोई नेट की साड़ी है, बच्चों के बहुत सारे ऐसे फ्रॉक होते हैं नेट के, तो उनका यूज करके आप दिवाली के लिए ऐसे फ्लावर बना के रेडी कर सकते हैं। तो ये देखिए दो फ्लावर मैंने आपको बना के दिखाए। अब मैं बहुत सारे फ्लावर बना के रेडी कर लेती हूँ अलग-अलग कलर पे। तो यहाँ पे देखिए मैंने कुछ यहाँ पे पिंक कलर के फ्लावर बनाए हैं और कुछ मैंने यहाँ पे रेड कलर के, और बिल्कुल ना ऊन के जैसे ही दिखाई दे रहे हैं और बहुत ही सुंदर बने हैं। आप ना एक बार बना के ज़रूर ट्राई करिएगा और अच्छा बनेगा तो फिर ये वाला आइडिया आप ट्राई कर सकते हैं। और आज के वीडियो में ना मैंने आपके साथ बहुत ही अच्छे अच्छे आइडियाज़ शेयर किए हैं। अब ये देखिए धागा ख़त्म होने के बाद ये जो रील होती है वो बेकार पड़े रहती है, तो मैं इनको कभी भी फेंकती नहीं हूँ, मैं इनको ना स्टोर करके रख लेती हूँ। अब ये देखिए पतली वाली गोटा पट्टी हमको लेना है, तो ये जो गोटा पट्टी होती है पाँच रुपये मीटर पे आपको कहीं भी आसानी से मिल जाएगी, या फिर आप देखिए ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं। अब इसको देखिए ऐसे ना रील पे पहले हम गोटा पट्टी को नाप लेंगे चारों तरफ लपेट के, और जितना हमने देखिए लपेटा है उससे डबल हमको गोटा पट्टी यहाँ से कट कर लेना है। ये देखिए तो डबल गोटा पट्टी मैंने कट कर ली। अब यहाँ पर हमको ना एक तरफ देखिए यहाँ से हम लपेट के इसको रेडी कर लेंगे।
तो पहले एक तरफ जहाँ पे देखिए इसको हमने ना चिपकाया है वहाँ से ऐसा स्टार्ट करेंगे देखिए हम। तो अच्छे से चिपकाइएगा फेविकोल से या फिर कोई फैब्रिक ग्लू है आपके पास तो उससे ये चिपक जाएगा अच्छे से। और ऐसे देखिए लपेटना है, जैसे मैं, मैंने सुई ली है और एक तरफ मैंने गोटा पट्टी को ना सुई पे डाल के रेडी कर लिया था, जिससे कि ना जल्दी जल्दी हमारा ये रेडी हो जाएगा। तो रील को देखिए चारों तरफ से ऐसे हमको ना गोटा पट्टी लपेट के कवर करना है। तो बहुत ही प्यारा सा देखिए लंबे साइज का हमारा बड़े साइज का मोती यहाँ पे बन के रेडी हो जाएगा। तो यदि आप देखिए पूरी रील से भी आप ऐसा मोती बना सकते हैं या फिर इसको देखिए बीच से कट करके छोटे मोती भी मोती भी आप बना के रेडी कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए जो ये पट्टी हमारी गोटा पट्टी ख़त्म हुई है वहाँ पे भी हम ऐसे देखिए ग्लू लगा के इसको हम सेट कर लेंगे। तो ये जो हमारा मोती है ना लंबे टाइम तक चलेगा। अच्छे से यहाँ पर हम देखिए ग्लू को चिपका के रेडी कर लेंगे ऐसे दोनों तरफ, तो अच्छे से ये हमारा सेट हो जाएगा। अब मैंने जैसे आपको एक मोती बना के दिखाया है वैसे ही हम देखिए यहाँ पे जो रील मेरे पास रखी हुई हैं उनसे मैं सभी से ही ऐसे लंबे लंबे मोती बना के देखिए रेडी कर लेती हूँ। तो मैंने यहाँ पे छः से सात मोती देखिए बना के रेडी कर लिए हैं। अब आपके पास कोई लेस पड़ी है पुरानी तो उसको ले लीजिए और दोनों तरफ से साइडों से देखिए ऐसे फोल्ड करके हम सिलाई लगा लेंगे लेस पे। और कुछ मोती मेरे पास रखे हुए हैं माला से निकले हुए, बच्चों की जो माला होती है। अब यहाँ पे देखिए सुई और धागा लेना है और लेस पे एक जगह हम अच्छे से गठान लगा लेंगे। और फिर आपके पास देखिए जो भी कलर के मोती हैं तो ऐसे मोती हम सेट कर लेंगे। फिर ये वाला जो मोती है इसको डालेंगे, जो बड़ा वाला रील रील से हमने जो बनाया है ना गोल्डन कलर का मोती, उसको डालेंगे। अब फिर एक दो मोती हम यहाँ नीचे की तरफ डालेंगे या फिर आप सीधे डायरेक्ट ये जो हमने पॉम पॉम बनाई है नेट से उसको भी डाल सकते हैं। ये देखिए अब दो मोती डालेंगे और फिर ये रेड वाली, तो ऐसे सेट करके हमको देखिए लटकन बनाना है। और फिर एक मोती नीचे की तरफ डालेंगे और उसको ऊपर की तरफ ले जाके हम यहाँ पर गठान लगा लेंगे। तो इस तरीके से हमको बनाना है। अभी एक आइडिया और बना दिखाऊंगी मैं आपको। पहले आप देखिए ऐसे लटकन बना सकते हैं और फिर डायरेक्ट आप लेस पे जोड़ सकते हैं। तो ये देखिए एक लटकन तो हमारी बन गई है। अब ये दूसरी वाली लटकन बनाते हैं। तो इसके लिए देखिए पहले एक गोल्डन मोती लेंगे और इस तरीके से हम यहाँ गठान लगा लेंगे। फिर रेड वाला फ्लावर लेना है, फिर दो मोती डालेंगे और फिर ये पिंक वाला फ्लावर, और फिर ये जो हमने देखिए रील से जो मोती बनाया है उसको डालेंगे और ऊपर की तरफ यहाँ पे एक दो टाँके लगा के देखिए इसको ना लॉक कर लेंगे। अब फिर दो मोती हम यहाँ पे सिल्वर वाले डालेंगे और ये दो गोल्डन वाले। तो ये लटकन हमारी बन गई। अब इसको यहाँ पे हम थोड़ी दूरी पे दो से तीन इंच की दूरी पे यहाँ पे हम लेस पे देखिए ऐसे लॉक कर लेंगे।
तो ये दूसरी वाली लटकन भी बन गई है। अब ऐसे ही दूरी पे हम सारी लटकनें बना के हमको रेडी कर लेना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बेकार जो नेट मेरे पास पड़ी थी और बेकार रील से कितना प्यारा सा हमारा ये तोरण बन के रेडी हो गया है। इसको आप देखिए बड़े साइज पे भी बना सकते हैं। मैंने मेरे यहाँ पे जो दरवाज़ा था उसके साइज के हिसाब पे बनाया है और जब आप इसको रखना है तो ऐसे फोल्ड करके आप इसको रख सकते हैं और जब गंदा होता है तो वॉश भी कर सकते हैं। अब जो नेक्स्ट आइडिया है वो आइडिया तो आपको बहुत ही पसंद आएगा। तो मेरे पास देखिए ऐसे फ्लावर रखे हुए थे या फिर देखिए नेट का कपड़ा है तो उससे भी आप ये फ्लावर बना सकते हैं। तो ये देखिए ये जो फ्लावर होते हैं पॉलीथीन से मैंने बनाए थे कट करके, तो मेरे पास ना रखे हुए थे और कुछ मैंने नेट के कपड़े से जो फ्लावर बनाए हैं वो है। तो ये देखिए बहुत सारे फ्लावर मेरे पास यहाँ पे रखे हुए हैं, तो इनसे ही मैं आपको कुछ आइडिया यहाँ पे बना के दिखाऊंगी और जो आइडिया वो आपको बहुत पसंद आएगा और ये ना सालों साल आपके चलेगा। तो यहाँ पे मैंने एक कार्डबोर्ड लिया है। अब इसको देखिए हम ना कट कर लेते हैं। स्वास्तिक जो होता है ना उस पे देखिए ऐसे कट हमको लगाना है। तो मैंने कटिंग कर ली है स्वास्तिक पे देखिए कार्डबोर्ड पे, और फोर पीस मैंने यहाँ पे राउंड पे कट करे हैं। अब एक कपड़ा लेंगे इसके साइज का और ऐसे देखिए हमको कटिंग कर लेनी है कॉर्नर पे और फिर ग्लू लेना है कोई भी अच्छा वाला और उससे देखिए हम ऐसे पूरा ना चिपका लेंगे किनारे किनारे पे। आप चाहें तो पीछे की तरफ भी एक कपड़ा चिपका सकते हैं पर उसकी कोई भी ज़रूरत नहीं है, तो हम सामने की तरफ ही देखिए ऐसे कपड़े को चिपका के रेडी कर लेंगे। तो ये जो स्वास्तिक हमने बनाया है इस पे भी हमको कपड़े को चिपकाना है और ये जो देखिए गोल सर्कल हमने फोर पीस बना के जो रेडी किए हैं इन पे भी मैंने देखिए कपड़े को चिपका के रेडी कर लिया है। अब ये जो फ्लावर हैं तो आप देखिए ऐसे चिपकाना है, इनको गोंद लेना है और ऐसे चिपका के हम देखिए एक हमारा ये रेडी हो गया एक रंगोली। अब यहाँ पे देखिए ये दूसरी वाली भी ऐसे ही रेडी कर लेंगे। तो मेरे पास ना कुछ देखिए येलो फ्लावर थे और कुछ थोड़े डार्क फ्लावर थे, तो एक जो सर्कल है वो डार्क वाले से हम बना के रेडी करेंगे और एक जो सर्कल है वो हम थोड़ा फीके वाले से फ्लावर से बना के रेडी करेंगे। तो ऐसा हमारा देखिए मैच हो जाएगा। या फिर आपके पास सेम कलर के फ्लावर हैं तो आप उनसे भी आप बना के देखिए सेम कलर से भी रेडी कर सकते हैं। और बहुत ही प्यारा देखिए जब ये बन जाएगी ना ये रंगोली तो बहुत ही प्यारी बन के रेडी होगी। और एक बार बनाने के बाद ना इसको आप हर फेस्टिवल पे आप यूज कर सकते हैं, ख़राब नहीं होती है। अभी जो स्वास्तिक था इस पे भी देखिए हम ऐसे फ्लावर जो है चिपका के रेडी कर लेंगे। तो पहले मैंने देखिए ये सारे येलो वाले फ्लावर चिपका के रेडी कर लिए हैं, फिर इनके ऊपर जो हमने नेट के जो फ्लावर बनाए थे ना उनको हम बीच बीच पे देखिए चिपका के ऐसे रेडी कर लेंगे इनके ऊपर, तो बहुत ही प्यारा सा लुक आएगा।
तो अभी देखिए ये तो मैंने चिपका के रेडी कर लिए हैं। अब इनके ऊपर मैं आपको नेट वाले फ्लावर चिपका के दिखाऊंगी। तो देखिए यहाँ पे मैंने इनको भी चिपका के रेडी कर लिया है और कितना प्यारा लग रहा है देखने में फ्रेंड्स। अब मैं आपको देखिए सेट करके दिखाती हूँ कि आप कैसे कैसे रंगोली बना सकते हैं। तो एक डिज़ाइन तो ये है, आप इस तरीके से रंगोली ट्राई कर सकते हैं। देखिए कितना सुंदर लग रहा है। और इस तरीके की रंगोली मैंने मार्केट पे देखी थी ना, तो ऑनलाइन पे बहुत ही महंगी थी। अब ये दूसरी डिज़ाइन आपकी ये हो गई, तो ऐसे भी आप देखिए ट्राई कर सकते हैं। अब जो तीसरा डिज़ाइन है वो भी आपको बहुत ही पसंद आएगा। तो ये देखिए ऐसे भी आप रंगोली बना सकते हैं। तो अलग-अलग तरीके से आप इसको सेट कर सकते हैं। और मैंने ऑनलाइन पे देखा था तो ये वाली रंगोली ना पाँच सौ रुपये पे आ रही थी, तो मैंने सोचा चलिए बहुत ही सिंपल है तो बना के ट्राई कर लेती हूँ। आइडिया अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अब जो थर्ड वाला आइडिया है वो भी आपको बहुत ही पसंद आएगा। तो देखिए नेट के फ्लावर से ही मैंने इसको बनाया है। तो पहले देखिए अलग-अलग कलर के या फिर सेम कलर के फ्लावर आपको बना लेना है और एक बेल आपको लेना है। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक बेल ली है, बेल पे हम पहले गठान लगा लेंगे और यहाँ पे देखिए ऊन का मैंने यूज किया है। अब छः सात मोती हमको लेना है और बहुत ही सिंपल सा आइडिया है पर बहुत ही जल्दी बन जाता है। अब ये दूसरा वाला फ्लावर हमको लेना है और फिर एक गोल्डन मोती देखिए नीचे और ऊपर फ्लावर के दोनों तरफ साइडों पे गोल्डन मोती मैंने लगाया है। अब फिर छः से सात मोती हमको लेना है यहाँ पे वाइट वाले और फिर एक फ्लावर हम लगाएंगे। तो इस ये जो तोरण है इसको आप एक कलर पे भी बना सकते हैं या फिर आप देखिए दो कलर पे भी इसको बना के रेडी कर सकते हैं। आपके पास जितने कलर के देखिए नेट के कपड़े रखे हुए हैं बचे हुए, तो उतने कलर पे भी आप इनको मल्टी कलर पे भी बना के रेडी कर सकते हैं। और इस तरीके की तोरण आप मार्केट से ख़रीदेंगे तो बहुत ही महंगी मिलती है और कुछ दिनों के बाद ख़राब हो जाती है। तो यदि आपके पास देखिए घर पे कोई बेकार माला पड़ी हुई है और बच्चों की फ्रॉक है तो उनसे आप ना इस तरीके की तोरण बना के रेडी कर सकते हैं। जब भी हम देखिए बच्चों के कपड़े लेके आते हैं तो वो ज़्यादातर देखिए जो अच्छे होते हैं ना नेट के ही होते हैं और कुछ दिन पहनने के बाद जो होता है नेट का कपड़ा देखिए ख़राब हो जाता है, फिर उसका कोई यूज नहीं होता है। तो उससे आप इस तरीके की पोम पोम बना के दिवाली के लिए तोरण बना सकते हैं। अब ऊपर की तरफ ये देखिए लूप मेरे पास पड़ा हुआ था, माला से निकला था जो, तो ऐसे हम ऊपर की तरफ लगा लेंगे। और अभी मैं आपको एक तोरण बना के दिखा रही हूँ दरवाजे के साइडों पे लगाने के लिए। आप ऐसी ना बहुत सारी तोरण बना सकते हैं या फिर देखिए आप ना एक पूरी दीवार को भी ऐसे कवर कर सकते हैं तोरण बना के। तो उम्मीद करती हूँ कि ये वाला आइडिया भी आपको पसंद आया होगा। अब जो फोर आइडिया है वो भी आपको बहुत ही पसंद आएगा फ्रेंड्स। तो प्लीज़ वीडियो को पूरी लास्ट तक आप देखिएगा।
अब एक कार्डबोर्ड हमको लेना है और ये देखिए साढ़े सात इंच इसकी लंबाई है और साढ़े सात इंच इसकी चौड़ाई है। थोड़ा सा बड़ा था एक तरफ से तो इसको मैं कट कर लेती हूँ। तो यहाँ पे देखिए हार्ड वाला कार्डबोर्ड हमको यूज करना है, जो कुरियर वगैरह पे आते हैं ना वो वाला। साढ़े सात इंच इसकी लंबाई है, साढ़े सात इंच इसकी चौड़ाई है। अब मेरे पास एक वेलवेट का कपड़ा बचा हुआ था, या फिर देखिए कोई भी चमकीला सा ब्लाउज़ पीस का कपड़ा बचा है या सूट का कपड़ा बचा है तो उसको भी आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं। अब यहाँ पे ग्लू मैंने चारों तरफ लगा ली और यहाँ पर देखिए कपड़े को ऐसा रखना है अच्छे से और चिपका लेंगे और पीछे की तरफ भी फिर यहाँ पर हमको ये देखिए ग्लू लगाना है और कपड़े को अच्छे से चिपका के रेडी कर लेना है। ये देखिए ऐसे जैसे मैं चिपका रही हूँ ना, तो अभी चलिए हम इसको पूरा अच्छे से चिपका के रेडी कर लेते हैं। और ये जो आइडिया है आपको बहुत ही पसंद आएगा, बहुत ही सिंपल सा है पर बहुत ही काम का आइडिया है। तो यहाँ पे मैं आपको एक बना के दिखाऊंगी, आप ऐसे ना बहुत सारे बना के दीवार को डेकोर कर सकते हैं। तो ये देखिए अभी इसको हम पूरा चिपका के पहले रेडी कर लेते हैं। चारों तरफ से देखिए पीछे की तरफ से भी इसको हम अच्छे से चिपका लेंगे और थोड़ी देर के लिए इसको हम छोड़ देंगे तो ये आपका चिपक के रेडी हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए मैंने एक लेस ली है, आपके पास जो भी देखिए साड़ी से दुपट्टे से निकली हुई जो लेस है उसका आप यूज कर लीजिएगा। और मैं तो सिलाई का काम करते रहती हूँ फ्रेंड्स, तो मेरे पास देखिए बहुत सारी लेस भी होती है, कपड़े भी होते हैं, पर सभी के पास नहीं होती है, तो साड़ी से आप देखिए निकाल लीजिएगा जो पुरानी साड़ी है तो। अब चारों तरफ हम लेस को ऐसे सुई धागे से आप सिल भी सकते हैं या फिर देखिए गम है आपके पास तो चिपका के भी रेडी कर सकते हैं। अब ऐसे देखिए कांच लेना है थोड़े बड़े साइज के, तो ये आपको मार्केट पे कहीं भी इजी पे देखिए मिल जाएंगे, लोकल मार्केट पे, या फिर आपको ऑनलाइन भी मिल जाएगा। अब इनको गम की हेल्प से चिपका लेंगे और फिर ये जो फ्लावर हमने बनाए थे नेट के, तो इनसे देखिए हम ना लटकन बना के रेडी कर लेते हैं। अब यहाँ पे मेरे पास कुछ देखिए पुराना जो सामान है डेकोरेशन का वो रखा हुआ है लटकन बनाने का, तो उसका भी हम थोड़ा यहाँ पे यूज कर लेंगे। सुई और धागा लेंगे और यहाँ पे देखिए कुछ मोती ऐसे डाल के हम रेडी कर लेते हैं। और फिर तो थोड़ा सा यहाँ से देखिए ना मैंने साइड पे मैंने टाँके लगा लिए थे, तो अभी मैं बीचों बीच पे टाँके हमको यहाँ पे लगाना है कॉर्नर पे, और चार पांच मोती डालेंगे। फिर एक मोती के अंदर से हमको देखिए धागे को निकालना है तो लॉक हो जाएगा। अब एक यहाँ पे पॉम पॉम जो हमने बनाई थी उसको डालेंगे। और ये जो हार था ना वो मैंने पहले कभी वीडियो पे बनाया था तो वो बचा हुआ था, तो उसको भी मैं यहाँ पे लगा लेती हूँ। और फिर यहाँ पर देखिए हम ऐसे अंदर की तरफ से मोती के धागे को निकालते हुए फिर से ऐसे लॉक कर लेंगे। तो एक लटकन तो हमारी बन गई है। अब यहाँ पे भी देखिए साइडों पे जो कॉर्नर है यहाँ पे भी हम लटकन बना लेते हैं।
तो यहाँ पे दो चार मोती डालेंगे और एक पॉम पॉम यहाँ पे डाल के हम रेडी कर लेंगे। या फिर आप ना और भी देखिए इसको और भी ज़्यादा आप इसको डेकोर करना चाहते हैं तो यहाँ पे बीच बीच पे भी ये जो दोनों लटकन है इनके बीच पे भी आप एक दो लटकन बना के आप रेडी कर सकते हैं। तो आपके ऊपर है कि आप इसको कितना ज़्यादा और भी देखिए डेकोर करना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सिंपल सा ही बना रही हूँ क्योंकि मुझे और भी आइडिया आपके साथ शेयर करने हैं। और ऊपर की तरफ मैंने ये मोती से देखिए लूप बना के रेडी कर ली है। तो ज़्यादा मैंने देखिए लटकन नहीं बनाई है, फिर भी बहुत ही प्यारा इसका लुक आया है। और इस तरीका का जो देखिए तोरण होता है आप मार्केट पे लेने जाएंगे तो बहुत ही महंगा मिलेगा। तो ऐसे आप ना बहुत सारे बना के दीवार को पूरा डेकोर कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि ये वाला जो आइडिया है वो भी आपको पसंद आया होगा। अब नेक्स्ट आइडिया और लास्ट आइडिया देख लेते हैं। अब ये जो लास्ट आइडिया है इसको बनाने के लिए देखिए मैंने लिया है जो केक पे जो कार्डबोर्ड आता है ना, जब केक खाने के बाद देखिए उस पे जो कार्डबोर्ड बच जाता है तो उसको मैं कभी भी नहीं फेंकती हूँ, उसको मैं ना संभाल के रख लेती हूँ। तो उसके ही साइज पे मैंने यहाँ पे देखिए राउंड पे कपड़े को कट कर लिया है। और ये जो कार्डबोर्ड था ना बहुत ही अच्छा लग रहा था मुझे देखने के लिए। पिछले साल जब मेरा बर्थडे था तब हमने केक लाया था, या फिर जब बच्चों का देखिए बर्थडे वगैरह होता है या मन होता है खाने का तो जब केक वगैरह आता है तो ऐसा कार्डबोर्ड भी हमारे घर पे आ ही जाता है। तो इसको आप कभी भी मत फेंकिए, इसको संभाल के रख लीजिए, इससे बहुत ही प्यारी सी चीज़ आप बना के रेडी कर सकते हैं। अब इसके साइज़ पे मैंने देखिए कोई भी कपड़ा, आपके पास जो भी कपड़ा हो, मेरे पास वेलवेट का कपड़ा था तो मैं यहाँ पे वेलवेट का कपड़ा देखिए इसके लपेट के रेडी कर रही हूँ। या फिर वेलवेट का कपड़ा नहीं है तो कोई भी चमकीला कपड़ा आप यहाँ पे यूज करिएगा, प्लेन और चमकीला कपड़ा। अब यहाँ पे भी देखिए पीछे की तरफ भी हमने इसको अच्छे से चिपका के रेडी कर लेंगे, जिससे कि देखिए निकलना नहीं चाहिए जब। और ये वाला जो आइडिया था ना मुझे सबसे अच्छा लगा, सारे आइडियो पे ये वाला आइडिया मुझे ना बहुत ही अच्छा लगा और बहुत ही प्यारा बन के रेडी हुआ है। और मैंने इस पे देखिए ज़्यादा कुछ भी मैंने नहीं किया, बस बहुत ही प्यारा सा ये आइडिया आपका बन के रेडी हो जाएगा। अब हमको यहाँ पे देखिए इसको चिपका के अभी सूखने देते हैं। अब एक चूड़ी लेंगे हम, दो चूड़ी लेंगे और कपड़े से एक पट्टी हमको यहाँ पे एक इंच चौड़ी देखिए कट कर लेना है। और एक जगह चूड़ी पे देखिए हम ना ऐसे गम लगा लेंगे और चारों तरफ से इसको हमको लपेट के ऐसे रेडी करना है। तो ऐसे पूरा हम लपेटेंगे और चूड़ी को पूरा कवर कर लेंगे। आप कपड़े की पट्टी से भी चूड़ी को देखिए ऐसे कवर कर सकते हैं, या फिर आपके पास ऊन है तो दो दो लड़ पे आपको ऊन लेना है और ऊन से भी लपेट के आप ऐसे इसको पूरी चूड़ी को कवर कर सकते हैं। तो ऐसा पूरा पहले मैं लपेट लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ कि आगे हमको क्या करना है चूड़ी पे।
और आज की वीडियो फ्रेंड्स आपको कैसी लगी है आप लोग ना कमेंट बॉक्स पे ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करके आप बताइएगा। और वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा। आपके लाइक करने से, वीडियो को देखिए कमेंट करने से मेरा मोटिवेशन बढ़ता है और मैं आप लोगों के लिए ना अच्छे अच्छे वीडियोस बना के और भी लेके आऊँगी इस टॉपिक पे। यदि आप देखना चाहेंगे तो कमेंट करिएगा, मैं और वीडियोस बना के लेके आऊँगी। तो मैंने यहाँ पे देखिए ये वाली जो गम थी मेरे पास उससे मैंने ये चिपका के रेडी किया है। अब गोटा पट्टी लेना है और यहाँ पर चूड़ी के ऊपर ना हमको ये देखिए एक जगह गम लगाएंगे और फिर ये गोटा पट्टी को ऐसे लपेट के रेडी करना है राउंड पे। जैसे मैं लपेट रही हूँ ना, देखिए क्रॉस पे ऐसे हमको लपेटना है। तो बहुत ही प्यारा सा लुक आएगा। और मार्केट में इस तरीके की जो बैंगल्स होती हैं बहुत ही महंगी मिल रही हैं, तो मैंने सोचा ख़रीदने से अच्छा है कि हम इसको ना देखिए घर पे पुरानी चूड़ियों से और पुरानी बेकार कपड़ों से और बेकार जो लेस मेरे पास पड़ी है उससे हम बना के रेडी कर लेंगे। ख़रीदने की क्या ज़रूरत है। और सभी लोग देखिए नहीं ख़रीद सकते हैं क्योंकि इस तरीके की जो चूड़ियाँ होती हैं बहुत महंगी मिलती हैं और जब आप इसको दस ख़रीदेंगे तो ये दो सौ रुपये करीब की आएंगी। अब यहाँ पे मोती लेना है तो यहाँ पे मैंने देखिए ये वाइट वाले जो मोती हैं उनको लेना है हमको। अब एक जगह धागे पे देखिए गठान लगा लेंगे और एक मोती हमको वाइट वाला लेना है, फिर एक गोल्डन वाला लेंगे और एक वाइट वाला मोती लेंगे। और फिर यहाँ पे ऐसे देखिए मैंने दूसरी तरफ भी टाके लगा लिए हैं चूड़ी के ऊपर। अब फिर ये देखिए जो दूसरा वाला जो मोती था उसके नीचे से हमको ऊपर की तरफ धागे को ले जाना है, फिर एक गोल्डन मोती लेंगे और फिर एक वाइट मोती लेंगे। तो अभी देखिए पूरा वीडियो को आप देखते जाइए कि मैं कैसे बना रही हूँ, तो आपको देखिए समझ पे आ जाएगा कि मैंने ये जो ना ये चूड़ी के ऊपर मैंने ये मोती कैसे लगा के रेडी करे हैं। बहुत ही इजी है। एक गोल्डन मोती लेना है, एक वाइट मोती लेना है। फिर बाद पे स्टार्टिंग पे हमने तीन मोती लिए थे, एक हमने वाइट कलर का लिया था, फिर एक हमने गोल्डन मोती लिया था और एक फिर वाइट लिया था। और फिर बाद पे सिर्फ हमको दो ही मोती लेना है, एक गोल्डन और एक वाइट कलर का। और नीचे की तरफ टाँके लगा के फिर जो लास्ट वाला जो मोती होता है उसके ऊपर से हमको देखिए धागे को ले जाना है और ये बैंगल्स आपकी ऐसी बन के रेडी हो जाएगी। तो इससे आप ना बहुत सारी चीज़ें आप बना सकते हैं, दिया होल्डर बना सकते हैं, लटकन बना सकते हैं। अब ये देखिए मेरा कार्डबोर्ड जो था वो भी सूख के अच्छे से रेडी हो गया है। अब ये जो हमने बैंगल्स जो रेडी करी है इसको देखिए ऐसे गम से चिपकाना है और बीचों बीच पे ऐसे हम इसको चिपका के हमको रेडी कर लेना है। या सुई और धागे से भी आप टाँके लगा सकते हैं।
पर मेरे पास अभी देखिए गम है तो मैं गम से इसको रेडी कर लेती हूँ। अब मेरे पास ये देखिए छोटी साइज पे मैंने पॉम पॉम बना के रेडी कर ली थी नेट के कपड़े से, या फिर आप रेडीमेड भी आपको ये पॉम पॉम जो है मार्केट पे मिल जाएगी। अब यहाँ पर ना देखिए ऐसे चारों तरफ राउंड पे ऐसे ये पॉम पॉम अलग-अलग कलर की हमको लपेट के रेडी करना है। तो अभी देखिए जैसे मैं सेट कर रही हूँ वैसे आप लगा लीजिए, या फिर आपके पास यदि कांच वगैरह रखे हुए हैं डेकोरेट करने के लिए तो आप इसके चारों तरफ यहाँ पे आप ना कांच भी लगा सकते हैं। मेरे पास पॉम पॉम रखी हुई थी तो मैं देखिए पॉम पॉम ही मैं लगाऊंगी। मेरे पास अभी ज़्यादा स्टोन वगैरह नहीं है, तो जो मेरे पास सामान पड़ा हुआ है ना मैं उसी से आपको आइडिया बना के रेडी करके दिखाऊंगी फ्रेंड्स, क्योंकि मेरे यहाँ पे जो मार्केट है वहाँ पे ज़्यादा सामान मुझे नहीं मिल पाता है, जिस वजह से ना मैं आपके साथ बहुत सारे आइडिया भी मैं शेयर नहीं कर पाती हूँ। और अभी मेरी ये देखिए, ये जो देखिए ये सितारे हैं ना, ये कम से कम जब मैं स्कूल के टाइम पे से मेरे पास ये रखे हुए थे और मैं कोई भी चीज़ ना फेंकती नहीं हूँ, मैं बहुत संभाल संभाल के रखती हूँ, पता नहीं कब किस चीज़ की हमको ज़रूरत पड़ जाए। और तो इस तरीके के जो देखिए ये स्टोन है, आपको मार्केट पे दस रुपये का पैकेट उस टाइम पे मिला था और जब मैं सूट वगैरह सिलती थी ना तो उनको मैंने सूट पे लगाने के लिए इनको लिया था। तो अभी देखिए इसको मैंने इस पे लगा के रेडी कर लिया है और कितना अच्छा लुक आ रहा है, बहुत ही अच्छा लग रहा है। अब नीचे की तरफ हमको इसको देखिए थोड़ा सा हम और अच्छा बनाएंगे अभी, तो नीचे की तरफ ना हमको लटकन बना के रेडी करना है। बहुत ही अच्छा लुक आया है इसका बनने के बाद। तो अभी मोती लेंगे और ये जो पॉम पॉम हमने बनाई थी तो यहाँ पर देखिए कुछ मोती, एक मोती हमको लेना है और इस पे ऐसे गठान लगा लेना है। फिर एक पॉम पॉम हम लेंगे और यहाँ पर सात आठ मोती हमको डाल के रेडी कर लेना है। फिर बीचों बीच पे यहाँ पर हम देखिए एक गठान लगा लेना है हमको। तो एक लटकन हमारी बन के यहाँ पे रेडी हो गई है। अब दूसरी वाली जो लटकन है वो इससे थोड़ी हम छोटी बनाएंगे, जो साइडों की लटकन है ना वो थोड़ी छोटी हमको बना के रेडी करना है। तो बहुत ही प्यारा सा लुक इसका आएगा। आप अलग-अलग कलर पे भी यहाँ पे देखिए लटकन ट्राई कर सकते हैं, पर एक ही कलर पे बनाएंगे ना तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। अब ये देखिए इससे एक इंच की दूरी पे, थोड़ा एक डेढ़ इंच की दूरी पे हम ये दूसरी वाली लटकन को भी ऐसे देखिए जोड़ के रेडी कर लेंगे। अभी दूसरी तरफ और साइडों पे भी मैंने ये लटकन लगा के रेडी कर ली है और ऊपर की तरफ यहाँ पे मोती से ऐसे लूप बना के मैंने रेडी किया है। अब आपको हैंग करके दिखाती हूँ, बहुत ही अच्छा बना है। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी है, थोड़ी सी भी यूजफुल लगी है तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जल्दी मिलते हैं एक नए वीडियो में। Thank you.